नमस्कार, SPN9news में आपका स्वागत है। लालू प्रसाद यादव के बेटे और केंद्रीय मंत्री रहे tej pratapyadav का 16 अप्रैल को जन्मदिन था। 16 अप्रैल को tej pratapyadav 36 साल के हो चुके थे। tej pratapyadav जहां ट्वीट के माध्यम से सभी को यहां पर ये कहते हुए नजर आ रहे थे, यहां पर शुक्रिया अदा करते हुए नजर आ रहे थे कि बिहार की जनता और सभी लोगों ने उन्हें आशीर्वाद दिया। तो वहीं इसी बीच में एक खबर भी सामने आई कि नीतिश कुमार ने भी tej pratapyadav को जन्मदिन की बधाइयां दी और जन्मदिन की बधाइयों के अवसर पर यह भी कहा गया कि tej pratapyadav से मुलाकात करते हुए नीतिश कुमार भी नजर आए। लेकिन ये खबरें सार्वजनिक रूप से सामने नहीं आई। लेकिन ये कहा गया है कि जब भारतीय जनता पार्टी या जनता दल यूनाइटेड में किसी भी नेता या फिर मुख्यमंत्री नीतिश कुमार के साथ अगर कोई घटना घटती है या कोई खुशखबरी यहाँ पर सामने आती है तो, तो tej pratapyadav खुद आगे बढ़कर यहाँ पर काम करते हुए नजर आते हैं। खुद आगे बढ़कर या तो शुभकामनाएं देते हैं या शुभ चिंतक बनते हुए दिखाई देते हैं। अब ऐसे में नीतिश कुमार ने भी tej pratapyadav से मुलाकात की और ये कहा जा रहा है कि tej pratapyadav को फूलों का गुलदस्ता देते हुए भी नीतिश कुमार नजर आए थे। नीतिश कुमार ने फूलों के गुलदस्ते के साथ tej pratapyadav को लेकर ये जरूर कहा था कि वो आने वाले वक्त में एक बड़ा काम करते हुए नजर आएंगे। राजनीति में एक बड़ा चेहरा tej pratapyadav पहले से ही हैं और tej pratapyadav की बात करें तो tej pratapyadav अब अपनी बहनों के लिए चुनाव प्रचार प्रसार करते हुए भी देखे जा रहे हैं। इतना ही नहीं, tej pratapyadav ये भी कहते हैं कि राजद तय है और राजद ही जीतता हुआ नजर आएगा। ये दावा tej pratapyadav के जरिए भी किया जा रहा है। अब tej pratapyadav की बात करें या tejashwi yadav की बात करें, सभी राजद को जिताने के लिए मैदान में उतर चुके हैं।